स्वागत है आप सभी का Technical Bichaar चैनल में। एंड आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ 30,000 से 35,000 के रेंज में सबसे अच्छे कुछ स्मार्टफोन्स। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना एंड शेयर भी कर देना, एंड चैनल में अगर न्यू हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। सबसे पहले जिस स्मार्टफोन का नाम आता है वो है Samsung Galaxy A52s। इसमें आपको प्रोसेसर थोड़ा कम मिलता है, प्रोसेसर का पावर थोड़ा कम मिलता है, लेकिन आपको जो भी मिलता है वो बहुत सही है सैमसंग की पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड जो प्रोसेसर है वो है Qualcomm Snapdragon 778G। उसके साथ आपको 4500 mAh का बैटरी एंड 25 वाट का फास्ट चार्जर भी मिल जाता है। जो उसका जो स्क्रीन है, स्क्रीन साइज़ है वो है 6.5 inch and 120 hertz refresh rate भी इसके साथ आता है। जो स्क्रीन है वो है AMOLED and इसमें आपको 64 megapixel plus 12 megapixel plus 5 megapixel plus 5 megapixel का rear cam setup and 32 megapixel का फ्रंट कैम सेटअप भी आपको मिल जाता है। उसके साथ इसके पास एडवांटेज है कि यहाँ पर आपको IP67 का रेटिंग भी मिल जाता है। एंड जो दो वेरिएंट में ये लॉन्च हुआ है, एक है 6+128 GB and दूसरा है 8+128 GB। 6+128 GB का प्राइस है 35,999 एंड 8+128 GB का प्राइस है पूरा 30,000। ये जो मोबाइल मैंने आपको बताया वो उसका प्राइस थोड़ा अतरंगी है, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद जो स्मार्टफोन आता है वो है Realme GT Neo 2 5G, जो ये रिसेंटली लॉन्च हुआ है। एंड इसमें आपको जो प्रोसेसर मिलता है वो है Qualcomm Snapdragon 870। जो स्क्रीन है वो है 6.62 इंच का full HD and AMOLED screen है। जो रिफ्रेश रेट है वो है 120 हर्ट्ज़। 5000 mAh का बैटरी भी मिल जाता है with 65 watt fast charging. And जो आपको कैमरा सेटअप मिलता है वो रेयर में है 64 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel and front में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी भी मिल जाता है। जो इसका जो एंड्रॉइड वर्जन है वो है 11 एंड ये दो वेरिएंट पे लॉन्च हुआ है, एक है 8+128 GB and दूसरा है 12+256 GB। जो 8+128 GB का अमेज़न में प्राइस है वो है 30,179 एंड जो फ्लिपकार्ट में जो प्राइस है वो है 31,999। जो 12+256 GB का वो फ्लिपकार्ट में ही मिलता है, उसका जो प्राइस है वो है 35,999। इसके बाद जो स्मार्टफोन आता है वो है Vivo X60 and इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 870 का चिपसेट मिल जाता है। जो कैमरा सेटअप है वो है 48 megapixel plus 13 megapixel plus 13 megapixel rear में एंड 32 मेगापिक्सल फ्रंट में। कैमरा सेटअप का बात मैंने पहले किया इसीलिए क्योंकि इसमें आपको जो कैमरा सेटअप मिलता है वो और कोई फ़ोन में नहीं मिलता एंड इसमें आपको जो कैमरा का एक्सपीरियंस होगा वो बहुत नेक्स्ट लेवल होगा।
एंड उसके साथ आपको 4300 का बैटरी भी मिल जाता है, जिसका जो फास्ट चार्जर है वो है 33 वाट का and 6.56 inch full HD AMOLED screen भी मिल जाता है, जिसका रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट्ज़। जो ये दो वेरिएंट में लॉन्च हुआ है, एक है 8+128 GB and दूसरा है 12+256 GB। 8+128 GB का प्राइस है 34,990 एंड 12+256 GB का प्राइस है 39,990। इसके बाद जो स्मार्टफोन आता है वो है Realme GT 5G। And मैंने जो भी स्मार्टफोन इस प्राइस सेगमेंट में आपको बताया था या बताऊंगा, उसमें सबसे powerful Android smartphone Realme GT है। इसका जो रीज़न है वो है इसका प्रोसेसर। इसमें आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon 888 and जो कैमरा सेटअप है वो है 64 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel rear में एंड 16 मेगापिक्सल फ्रंट में। जो बैटरी साइज़ है वो है 4500 mAh का एंड 65 वाट फास्ट चार्जिंग भी आपको मिल जाता है। जो स्क्रीन साइज़ है वो है 6.43 इंच का फुल HD AMOLED screen है, जिसका रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट्ज़। ये दो वेरिएंट में लॉन्च हुआ है, एक है 8+128 GB and दूसरा है 12+256 GB। जो 8+128 GB का प्राइस है 34,990 एंड 12+256 GB का प्राइस है 41,999। 35,000 के नीचे अगर आपको कोई आईफोन चाहिए तो आप Apple iPhone XR को कंसिडर कर सकते हैं। इसमें आपको Apple Bionic A12 का चिपसेट मिल जाता है। जो स्क्रीन साइज़ है वो है 6.1 इंच एंड जो डिस्प्ले है वो फुल HD नहीं है, HD+ से थोड़ा ऊपर है लेकिन फुल HD नहीं है। एंड जो स्क्रीन है वो भी आपको LCD मिलता है। जो बैटरी साइज़ है वो है 2942 mAh का एंड उसके साथ आपको 12 मेगापिक्सल का rear cam setup and 7 megapixel का फ्रंट कैम सेटअप भी आपको मिल जाता है। जो iOS version है वो है 12 एंड ये तीन वेरिएंट में लॉन्च हुआ है, एक है 3+64 GB, दूसरा है 3+128 GB and तीसरा है 3+256 GB। जो मैंने 3 3 करके बताया वो रैम है, ठीक है। एप्पल में आपको कम ही रैम मिलता है, तो आपको 3+64 GB का जो प्राइस है वो है 34,999, 3+128 GB का प्राइस है 39,999 एंड 3+256 GB का प्राइस है 47,900। तो ये थे 30,000 से 35,000 के रेंज में मेरे रिकमेंड किए हुए कुछ बेहतरीन स्मार्टफोन्स। एंड अगर आपको मोबाइल लेना हो तो मैंने सभी प्राइस सेगमेंट में वीडियो बना कर रखा है, आप चेकआउट भी कर सकते हैं। आज के वीडियो के लिए इतना ही, नमस्ते।